नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में शामिल हुए cm Hemant. छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में आयोजित तृतीय राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन बतौर मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत किए। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि आज तक आदिवासी, दलित, पिछड़ा और अल्पसंख्यक अपने हक अधिकार को लेकर लड़ रहा है। सभी वंचित समूहों को साथ लिए बगैर अगर हम सर्वांगीण विकास की बात करेंगे तो वह बेईमानी होगी। खुशी है कि आज मुझे छत्तीसगढ़ में आदिवासी नृत्य महोत्सव में आने का अवसर मिला। cm Hemant सोरेन ने कहा है कि विगत 20 वर्षों में एक बार भी पूर्व की सरकारों ने Jharkhand की आदिवासी संस्कृति और सभ्यता को सम्मान नहीं दिया। हमने विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर बारिश के बीच दो दिन का Jharkhand आदिवासी महोत्सव मनाया। इसमें कई कलाकार और विद्वानों ने भाग लिया। अगले साल इसे और भव्य मनाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि विविधता में एकता हमारे देश की पहचान है। हम धर्म, मजहब और जाति के लोग यहाँ दशकों से आपसी एकजुटता और मजबूती के साथ रहते आए हैं और पूरी दुनिया इसका लोहा मानती है। ईडी कार्यालय में पेश नहीं हुए cm Hemant, चिट्ठी लेकर पहुंचा कर्मचारी। एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में अनुसंधान के दौरान ईडी के समन पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन गुरुवार को ईडी कार्यालय में उपस्थित नहीं हुए। उन्होंने समन के जवाब में एक पत्र मुख्यमंत्री सचिवालय के कर्मचारी के माध्यम से ईडी को भेजा है, जिसमें उन्होंने पूछताछ में शामिल होने के लिए तीन सप्ताह का समय मांगा है। उनके पत्र पर ईडी ने फिलहाल कोई निर्णय नहीं लिया। ईडी ने उन्हें दो दिन पहले ही समन भेजकर तीन नवंबर को कार्यालय में उपस्थित होने को कहा था। बता दें, एक दिन पहले ही यह तय हो गया था कि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन अपने व्यस्त कार्यक्रमों को चलते ईडी कार्यालय में उपस्थित नहीं होंगे। गुरुवार को दोपहर करीब सवा तीन बजे मुख्यमंत्री सचिवालय का कर्मचारी उनका संदेश लेकर ईडी के दफ्तर पहुंचा, जिसमें उन्होंने ईडी से पूछताछ में शामिल होने के लिए तीन सप्ताह का समय मांगा है। cm Hemant ने कहा, गुनाह किया तो गिरफ्तार करो, ईडी से मांगा तीन हफ्ते का समय। Jharkhand cm Hemant सोरेन गुरुवार को ईडी के समक्ष पेश नहीं हुए। उन्होंने ईडी से तीन सप्ताह का समय मांगा है। छत्तीसगढ़ के रायपुर में आयोजित आदिवासी महोत्सव में शामिल होने के लिए वह रवाना हुए। इससे पूर्व झामुमो कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार कोरोना सुखाड़ से लेकर गांव-गांव कोने तक आदिवासी मूलवासी को अधिकार पहुंचा रही है। इसे लेकर विपक्ष में जबरदस्त खलबली मची हुई है। वे षड्यंत्र को अंजाम देने में लगे हुए हैं। Jharkhand खनिज संपदा का प्रदेश है। सोना, चांदी, कोयला, लोहा है। उन्हें कोयला लोहा में घोटाला इसलिए नजर नहीं आता क्योंकि ये सारा भारत सरकार करती है।
20 साल में जिस तरह से खनिज का बंदरबाट किया है, आज इसका ठिकरा इस सरकार पर फोड़ने का प्रयास किया गया। इनके हर मंसूबों को हम नाकाम कर रहे हैं। हम इनको आने वाले समय में भी मुंहतोड़ जवाब देंगे। Jharkhand के शिक्षक आज से काला बिला लगाकर करेंगे काम। Jharkhand के प्राइमरी और मिडिल स्कूलों के शिक्षक 4 और 5 नवंबर को काला बिला लगाकर काम करेंगे। इस दौरान अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के नेतृत्व में चार सूत्री मांगों को लेकर आंदोलन की शुरुआत होगी। संघ के प्रदेश अध्यक्ष विजेंद्र चौबे, महासचिव राममूर्ति ठाकुर और मुख्य प्रवक्ता ने बताया है कि आंदोलन के पहले चरण में चार व पाँच नवंबर को शिक्षक काला बिला लगाकर कार्य करेंगे। वहीं सात से बारह नवंबर को स्थानीय जनप्रतिनिधियों को मांगों का ज्ञापन सौंपा जाएगा। इसके बाद भी उक्त मांगों पर कार्रवाई नहीं हुई तो उन्नीस नवंबर को शिक्षक सीएम आवास का घेराव करेंगे। उसके बाद भी अगर बात नहीं बनी तो अंतिम चरण में सत्रह दिसंबर से शिक्षक अनिश्चितकालीन अनशन पर चले जाएंगे। नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण खत्म करने के खिलाफ राज्यपाल से मिले सुदेश महतो। Hemant सरकार के द्वारा नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण को हटाने के विरोध में आजसू पार्टी 17 नवंबर को राज्यव्यापी आंदोलन करेगी और सभी जिला मुख्यालय में एक दिवसीय धरना प्रदर्शन भी करेगी। पार्टी कार्यालय में गुरुवार को हुई बैठक के बाद राज्यपाल रमेश बैस से आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने मिलकर सरकार के द्वारा लिए गए निर्णय पर आपत्ति जताई। इस मौके पर सुदेश महतो ने राजभवन के समक्ष सरकार के इस निर्णय पर नाराजगी जताई। आजसू कार्यालय में पार्टी नेताओं की हुई बैठक की जानकारी देते हुए देवशरण भगत ने कहा है कि इस वर्ष हुए त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में भी राज्य सरकार ने पिछड़े वर्ग का आरक्षण खत्म कर दिया था। Jharkhand के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है। पिछड़ों के प्रति सरकार की संवेदनहीनता के विरुद्ध में आजसू पार्टी लगातार मुखर रही है और इसी दौरान राज्यव्यापी आंदोलन का निर्णय लिया गया है। ईडी के समन पर झामुमो भाजपा में भिड़ंत, एक दूसरे को देखने की धमकी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को ईडी के समन के बाद आक्रामक सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने दावा किया है कि अभी यह अंगड़ाई है, आगे असली लड़ाई होगी। 2024 के चुनाव में इसका परिणाम दिखेगा। मोर्चा की केंद्रीय समिति के सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि झामुमो गुजरात की 40 रिजर्व सीटों पर भाजपा को हराने के लिए जोर लगाएगा। वहां दलितों और आदिवासियों पर जुल्म हो रहा है। यह भी कहा है कि हिमाचल प्रदेश और गुजरात में एक साथ चुनाव होता तो भाजपा का सुपड़ा साफ हो जाता। चुनाव आयोग के सहयोग से गुजरात के लिए बाद में तारीखों की घोषणा की गई है। उन्होंने चुनाव आयोग पर तंज कसते हुए कहा है कि यह भी हो सकता है कि आगे भाजपा चुनाव की व्यवस्था खत्म कराकर किसी प्राइवेट एजेंसी के सर्वे के आधार पर सरकार बना ले।
cm Hemant के लिए मुखर हुए कांग्रेसी, कांग्रेस में ही शुरू हो गई गुटबाजी। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन किए जाने के बाद कांग्रेस की ओर से अपनाए गए आक्रामक रुख को लेकर पार्टी में ही सवाल उठने लगे हैं। कई सीनियर नेताओं ने इसे हड़बड़ी में लिया गया फैसला करार दिया, लेकिन कोई खुलकर नहीं बोल रहा। इन नेताओं का कहना है कि अभी कुछ दिनों पूर्व ही सोनिया गांधी और राहुल गांधी को समन किया गया था, जिसके विरोध में कांग्रेस ने सभी जिला मुख्यालयों में ईडी कार्यालय के सामने प्रदर्शन किया था। इन प्रदर्शनों में Jharkhand मुक्ति मोर्चा कहीं नहीं दिखा। अब जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन किया गया है तो पूरी पार्टी आंदोलन के लिए तैयार हो गई है। संगठन से लेकर मंत्रियों तक के बयान आ रहे हैं। इसे लेकर पार्टी अपना स्टैंडर्ड स्पष्ट कर रहा है। Jharkhand में 1932 खतियान का ब्लू प्रिंट तैयार। Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र में पेश करने के लिए राज्य सरकार स्थानीयता नीति का प्रावधान तैयार करने की दिशा में जुट गई है। प्रावधान में भूमिहीनों के लिए भी प्राविधान किया जाएगा। इसके अलावा उन क्षेत्रों का भी ख्याल रखा जाएगा जहां देर से 1932 के बाद जमीन का सर्वे हुआ है। ग्राम सभाओं के जरिए भी सत्यापन होगा। गुरुवार को Jharkhand मंत्रालय में इस बाबत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर उच्च स्तरीय बैठक मंत्री आलमगीर आलम की अध्यक्षता में हुई है। इसमें सत्तारूढ़ दलों के वरिष्ठ नेताओं ने भी भाग लिया। बता दें, बैठक में सिलसिलेवार तरीके से सभी बिंदुओं पर बात हुई। स्पष्ट किया गया है कि स्थानीयता नीति निर्धारण में सभी वर्गों का ख्याल रखा जाएगा। पुरानी पेंशन योजना पर अदालत में सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने पुरानी पेंशन लागू किए जाने के मामले में Jharkhand के वित्त सचिव को तलब किया है। अदालत ने उनसे पूछा है कि पुरानी पेंशन लागू किए जाने पर नई पेंशन में कटौती किए गए अंशदान को कैसे वापस लाया जाएगा, इसके लिए राज्य सरकार की ओर से क्या कार्रवाई की जा रही है, सरकार के निर्णय की जानकारी सभी कर्मियों तक कैसे पहुंचाई गई है। मामले में अगली सुनवाई चार नवंबर को होगी। पंद्रह नवंबर को खूंटी के उलिहातू आएंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। आगामी पंद्रह नवंबर को Jharkhand स्थापना दिवस और बिरसा मुंडा जयंती समारोह के मुख्य अतिथि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होंगी। वहीं राष्ट्रपति भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी के उलिहातू भी आएंगी। उलिहातू में भगवान बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगी। बता दें, राष्ट्रपति बनने के बाद द्रौपदी मुर्मू का Jharkhand का यह पहला कार्यक्रम होगा। बोकारो में संताल सरना धर्म महासम्मेलन की तैयारी शुरू। बोकारो जिला अंतर्गत ललपनिया स्थित संताली आदिवासियों का महान तीर्थस्थल लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगाढ़ में कार्तिक पूर्णिमा पर सात एवं आठ नवंबर 2022 को आयोजित बाईसवें अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन में अब महज तीन ही दिन बाकी हैं। ऐसे में तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। गुरुवार को जिले के डीसी कुलदीप चौधरी एवं एसपी चंदन झा ने तमाम प्रशासनिक अमले के साथ लुगुबुरु का दौरा किया। बता दें, टीटीपीएस के श्यामली गेस्ट हाउस में तैयारियों का विभागों के अधिकारियों एवं समितियों के साथ विस्तृत समीक्षा की गई।
Ranchi में जेएमएम का शक्ति प्रदर्शन आंदोलन का ऐलान। कोल माइनिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय के नोटिस से नाराज Jharkhand सरकार के केंद्रीय एजेंसी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तो ईडी को चुनौती भी दे डाली है, वह उन्हें गिरफ्तार करके दिखाए। हेमंत सोरेन ने राजधानी Ranchi के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है कि ईडी मुझे गिरफ्तार करके दिखाए। उन्होंने कहा, मैंने कौन सा गुनाह किया है? अगर मैंने कोई गलती की है तो पूछताछ क्यों करना चाहते हो? आओ मुझे गिरफ्तार कर लो। हेमंत सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार गिराने की विपक्ष की कोशिशें कामयाब नहीं होगी। उनकी सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी क्योंकि उन्हें जनता का अपार जन समर्थन हासिल है। cm Hemant बोले, चिंता न करें, सरकार पूरा करेगी कार्यकाल। प्रवर्तन निदेशालय की ओर से cm Hemant सोरेन को समन जारी किए जाने के बाद जेएमएम कार्यकर्ता सड़क पर उतर आए हैं। राज्य के विभिन्न क्षेत्रों से जेएमएम कार्यकर्ताओं का जुटान Ranchi के मोराबादी मैदान में हुआ। यहां से पार्टी कार्यकर्ता कांके रोड स्थित सीएम आवास पहुंचे। यहां कार्यकर्ताओं ने ईडी के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। वहीं सीएम ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए संयम बरतने को कहा। उन्होंने कहा कि विपक्ष लाख जतन कर ले, लेकिन राज्य की जनता के मिले समर्थन से यह सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी। बता दें, cm Hemant सोरेन ने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा है। कहा है कि ईडी की ओर से समन भेजना एक साजिश का नतीजा है। सीबीएसई आर्यभट्ट गणित चैलेंज के लिए पंजीकरण शुरू। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से आर्यभट्ट गणित चैलेंज का आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इस प्रतियोगिता का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों के गणितीय कौशल और क्षमता की पहचान करना है। बता दें, सीबीएसई से संबद्ध स्कूल 15 नवंबर को शाम साढ़े पाँच बजे तक आवेदन कर सकते हैं। आर्यभट्ट गणित चैलेंज यानी एजीसी दो स्तरों लेवल वन और लेवल टू पर आयोजित किया जाएगा। घर घर नल से जल योजना में पाकुड़ पिछड़ा। शुद्ध पेयजल की उपलब्धता के लिए केंद्र सरकार ने जल जीवन मिशन की बृहत योजना चला रखी है ताकि हर घर तक शुद्ध पेयजल पहुंचे और दूषित पानी का सेवन से लोगों के सेहत पर पड़ रहे दुष्प्रभाव को कम किया जा सके। पर Jharkhand राज्य की स्थिति पूरे देश और Jharkhand में संताल परगना प्रमंडल की स्थिति चिंताजनक है। बता दें, देश भर में Jharkhand लक्षद्वीप एवं उत्तर प्रदेश के बाद नीचे से तीसरे स्थान पर है। वहीं पड़ोसी राज्य बिहार पंचानवे प्रतिशत उपलब्धि के साथ शीर्ष राज्यों में चौथे स्थान पर है। वहीं दो लाख तिरासी हज़ार छः सौ सैंतालीस घरों तक ही शुद्ध पानी पहुंचाया जा सका है। बता दें, 2024 तक लक्ष्य को पूरा कर पाना चुनौती बन गया है। जल जीवन मिशन के तहत सरकार ने वर्ष 2024 तक हर घर में नल के माध्यम से शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है। पर इस लक्ष्य को पाने में संथाल परगना का एक जिला पाकुड़ पूरे राज्य में सबसे पीछे चल रहा है। पाकुड़ जिले में महज छः प्रतिशत घरों तक ही नल के माध्यम से शुद्ध पेयजल पहुंच पा रहा है।
गढ़वा के सरकारी गोदाम में महीनों से पड़े हैं सरसों बीज। साल 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने की बात कही जा रही है, लेकिन सरकारी विभाग के पदाधिकारी एवं कर्मी की लापरवाही की वजह से किसान वर्तमान समय में मिल रहे लाभ से भी वंचित हो रहे हैं। बता दें, गढ़वा जिले में किसानों के बीच वितरण के लिए 141 क्विंटल सरसों बीज एक महीने से पड़ी हुई है, लेकिन इसका वितरण नहीं किया जा रहा है। गढ़वा जिले में रबी फसलों की बुआई का मौसम निकल रहा है। अक्टूबर महीने में बरसात की वजह से खेत में हल चलाने लायक जो नमी बनी थी वह अभी खत्म होने की ओर है। गुमला के टोटो में बनेगा नया थाना, चालीस हजार को मिलेगा सुरक्षा। गुमला शहर से 10 किलोमीटर दूर प्रस्तावित प्रखंड टोटो में नए थाना भवन का निर्माण शुरू हो गया है। गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने नए थाना की स्थापना की पहल की है। बता दें कि अंग्रेजों ने सबसे पहले गुमला शहर से 10 किलोमीटर दूर टोटो में थाना की स्थापना की थी, लेकिन अंग्रेजी शासन खत्म होने के बाद अब वह थाना जिमोदोज हो गया। जहां पुराना थाना था वह अब समतल भूमि है। इधर गुमला के कुछ हिस्सों में अपराध नियंत्रण के लिए टोटो में लंबे समय से नए थाने की मांग भी हो रही थी। पलामू में पेट्रोल छिड़क कर विवाहिता को जिंदा जलाने का प्रयास। पलामू जिला अंतर्गत हुसैनाबाद अनुमंडल क्षेत्र के विश्वासिया गांव में पेट्रोल छिड़क कर एक विवाहिता को जिंदा जलाने का प्रयास किया गया। इस मामले में विवाहिता पूरी तरह से झुलस गई है। गंभीर रूप से झुलसी पीड़िता को हुसैनाबाद अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां चिकित्सकों ने प्राथमिक उपचार के बाद उसे बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल मेदिनीनगर रेफर कर दिया। इस मामले में तीन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। आदिवासियों पर हमारी पकड़ से घबरा रहे लोग, रायपुर में बोले cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने छत्तीसगढ़ में आदिवासी नृत्य महोत्सव कार्यक्रम के दौरान अपने संबोधन में कहा है कि आदिवासियों के बीच हमारी पकड़ से कुछ लोग घबरा रहे हैं। नाम लिए बगैर उन्होंने कहा है कि यह राजनीतिक मंच नहीं है, अन्यथा और भी बातें होती। घबराहट का उदाहरण अखबार, टीवी, रेडियो व अन्य माध्यमों से आप तक पहुंच रहा होगा। हेमंत सोरेन ने अपने संबोधन में आदिवासी पिछड़ों और दलितों की अनदेखी की बात उठाते हुए कहा है कि देश का विकास किसी एक वर्ग से संभव नहीं है। यहाँ विविधता में एकता है और यही देश की मजबूती भी है। कटिहार के डीएम ने हाई कोर्ट में मांगी माफी। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में गंगा में मालवाहक जहाज संचालन के आदेश के बाद भी जिला प्रशासन की ओर से अनुमति नहीं दिए जाने के मामले में गुरुवार को सुनवाई हुई। इस दौरान साहिबगंज के डीसी और बिहार के कटिहार जिले के डीएम उदयन मिश्रा अदालत में उपस्थित हुए। कटिहार के डीएम ने कहा है कि कोर्ट के आदेश का अनुपालन कर दिया गया है। जहां तक जहाज का संचालन करना चाहते हैं वहां पर कुछ पाबंदियां हैं, यही वजह है कि अनुमति नहीं दी गई है। जब अदालत ने आदेश का अनुपालन नहीं करने पर आरोप गठन की बात कही तो डीएम ने माफी मांगते हुए कोर्ट के आदेश का अनुपालन करने की बात कही है।
आईएएस पूजा को कोर्ट ने कहा, भ्रष्ट आईएएस को जमानत देने का कोई आधार नहीं। मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपित निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को गुरुवार को Jharkhand हाईकोर्ट से राहत नहीं मिली है। जस्टिस एसके द्विवेदी की अदालत ने उन्हें जमानत देने से इनकार करते हुए याचिका खारिज कर दी। जस्टिस एसके द्विवेदी की अदालत ने उन्हें जमानत देने से इनकार करते हुए याचिका खारिज कर अदालत ने कहा है कि अपने आदेश में कहा कि भ्रष्टाचार में लिप्त एक आईएएस अधिकारी को जमानत देने का कोई अधिकार नहीं बनता, इसलिए पूजा सिंघल की जमानत याचिका खारिज की जाती है। ईडी कोर्ट से जमानत याचिका खारिज होने के बाद पूजा सिंघल ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल जमानत देने की गुहार लगाई थी। चाईबासा के कस्तूरबा विद्यालय में बाजार से दोगुना दर पर मटन की आपूर्ति। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में बाजार दर से अधिक मूल्य पर खाद्यान्न आपूर्ति किए जाने के मामले में पश्चिमी सिंहभूम जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला शिक्षा अधीक्षक नीरजा कुजूर को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। इस संबंध में स्कूली शिक्षा एवं स्वच्छता विभाग की ओर से गुरुवार को आदेश जारी हो गया है। निलंबन अवधि में नीरजा कुजूर का मुख्यालय स्कूली शिक्षा एवं स्वच्छता विभाग Ranchi निर्धारित किया गया। निलंबन अवधि में नीरजा कुजूर का जीवन निर्वहन भत्ता Jharkhand सरकार सेवक नियमावली 2016 के नियम 10 के तहत देय होगा। नीरजा कुजूर के विरुद्ध विभागीय कार्रवाई संचालन के लिए अलग से संकल्प निर्गत किया जाएगा। बता दें, कस्तूरबा में बॉयलर मुर्गा तीन सौ रुपये, देसी सात सौ व मछली सात सौ बीस रुपये प्रति किलो आपूर्ति की जा रही थी। ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे ताइक्वांडो में लहरा रहे सफलता का परचम। धनबाद में ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों का ताइक्वांडो के प्रति रुझान बढ़ता जा रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों के सैकड़ों बच्चे बच्चियां पढ़ाई के साथ साथ ताइक्वांडो का प्रशिक्षण ले रहे हैं। निश्चितपुर के विभिन्न क्षेत्रों के अनेक बच्चे बच्चियां ताइक्वांडो का प्रशिक्षण प्राप्त कर आगे बढ़ रहे हैं। इस क्षेत्र के बच्चे बच्चियां अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राज्य स्तर के ताइक्वांडो में उत्कृष्ट प्रदर्शन कर मेडल जीत कर अपने क्षेत्र का नाम भी रोशन कर रहे हैं। ईडी कार्यालय की सुरक्षा व्यवस्था और कड़ी कर दी गई। ईडी द्वारा सीएम को समन भेजे जाने के बाद गुरुवार को Ranchi में राज्य भर के झामुमो कार्यकर्ता जुट गए। इसके बाद Ranchi स्थित ईडी कार्यालय की सुरक्षा और कड़ी कर दी गई। सीआरपीएफ व पुलिस के जवानों को ईडी दफ्तर के बाहर तैनात कर दिया गया ताकि कोई अवांछित व्यक्ति प्रवेश न कर सके। ईडी को सूचना मिली थी कि कार्यालय के बाहर भी प्रदर्शन हो सकता है, ऐसे में सुरक्षा की मांग की गई थी। बता दें कि ईडी ने दो दिन पहले ही पुलिस मुख्यालय से ईडी ऑफिस की सुरक्षा बढ़ाने की गुजारिश की थी। व्यावसायिक शिक्षा का डैशबोर्ड होगा लॉन्च। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में चल रही व्यावसायिक शिक्षा के लिए डैशबोर्ड लॉन्च होगा। गुजरात, उड़ीसा, महाराष्ट्र समेत कुछ अन्य राज्यों के बाद Jharkhand में भी इसे लॉन्च करने की तैयारी की जा रही है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने मॉड्यूल तैयार कर लिया है, इसी महीने इसे लॉन्च किया जाएगा।
बता दें, वोकेशनल डैशबोर्ड में चौदह मॉड्यूल तैयार किए गए हैं। इससे राज्य के स्कूलों में चल रहे वोकेशनल की पढ़ाई की ऑनलाइन मॉनिटरिंग हो सकेगी। वोकेशनल कोर्स के अंदर आने वाले सभी पैरामीटर को इसमें शामिल किया गया है। धन्यवाद।
यदि।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.